हमारे देश में किसानों का स्थान बहुत ऊंचा है। मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि आज आप और मैं जिस अनाज को खाकर बड़े हुए हैं उस अनाज को हमारे देश के किसानों ने ही उपलब्ध करवाया है। हमारे देश के किसानों के लिए उनका पशुधन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, जब मैं वर्ड इंपॉर्टेंट यूज कर रहा हूं तो आप ये मत समझिएगा कि मैं सिर्फ पशुधन के आर्थिक महत्व की बात कर रहा हूं। अगर आप किसी भी किसान से पूछेंगे तो वो आपको यही कहेगा कि उसके कैटल्स, उसका पशुधन उसके परिवार के सदस्य की तरह होता है। पर आज हमारे देश के किसान भाइयों के इस पशुधन को एक ऐसी बीमारी ने घेर लिया है जिसके कारण हजारों पशुओं की मृत्यु हो रही है। राजस्थान में हालत इतनी बुरी है कि अभी तक इस वायरस से ग्रस्त होने के कारण साठ हजार से ज्यादा पशुओं की मृत्यु हो चुकी है और देश के कई राज्यों के अंदर ये बीमारी धीरे-धीरे फैलती जा रही है। देखिए, यहां पर मैं बात कर रहा हूं lumpy skin disease की। आप इन तस्वीरों को देखिए एक बार। ये बेजुबान जानवर है, इस तरह के बीमारी से ग्रसित है। इनकी बॉडी के ऊपर ये लम्स आपको दिख रहे होंगे, बड़े-बड़े चकते, बड़े-बड़े लम्स बन गए हैं। एक समय के बाद ये लम्स इतने कठोर हो जाते हैं कि उनका चलना बैठना दूभर हो जाता है, वो ठीक से खा नहीं पाते, उनका वजन कम हो जाता है और इन लम्स से कई बार खून निकलता है, ब्लड रिसाव होता है, कई बार लिक्विड निकलने लग जाता है और एक तकलीफदेह तरीके से इनकी अंत में मृत्यु हो जाती है, जो कि बहुत दर्दनाक होती है। इसको लेकर सरकार ने कड़े कदम भी उठाए हैं, फिर भी ये बीमारी देश के कई राज्यों में फैलती जा रही है और देश के अंदर कई मामले ऐसे आ रहे हैं जहां पर इस बीमारी के कारण हजारों पशुओं की मौत हो रही है। अब देखिए, ये पूरा मामला है lumpy skin disease का। ये एक स्किन डिसीज है जो कि जानवरों के अंदर पाई जाती है और जानवरों के अंदर ये मुख्यतः गायों के अंदर और भैंसों के अंदर पाई गई है। अब इस बीमारी का क्या समाधान है, ये बीमारी आई कहां से है, एक बहुत बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या इस बीमारी से इंसानों को खतरा है, क्या ये कोई ज़ूनोटिक डिसीज है, मतलब क्या जानवरों से ये बीमारी इंसानों में फैल रही है और ये इतनी बड़ी अमाउंट के अंदर क्यों फैल रही है। देखिए, सबसे पहले अगर आप इन न्यूज को देखें तो आपको समझ में आएगा कि देश के अंदर ये बीमारी बहुत बड़े तरीके से फैल रही है। अब ये किसी एक क्षेत्र विशेष में सीमित नहीं रही गई है। जैसे अड़तीस के animals hit by lumpy skin disease in J and K, Jammu और कश्मीर के अंदर, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर अड़तीस हजार पशुओं के अंदर इस बीमारी को पाया गया है। Mumbai police bans transport of cattles to curb spread of lumpy skin disease. Mumbai police ने कैटल्स के ट्रांसपोर्टेशन को बैन कर दिया है। क्यों कर दिया है? ताकि ये बीमारी मुंबई के अंदर पशुओं में ना फैले। ऐसे ही फैसला भी गुजरात सरकार ने भी लिया है। उन्होंने भी दूसरे राज्यों से कैटल्स के ट्रांसपोर्टेशन को बैन कर दिया है ताकि दूसरे पशुओं से इंफेक्शन उनके राज्य के पशुओं में ना फैले। ऐसा नहीं है कि पहली बार ये बीमारी भारत के अंदर आई है, ये बीमारी भारत में दो हज़ार उन्नीस से ही है। दो हज़ार उन्नीस के अंदर भी कई मामले पाए गए थे, पर उन मामलों का नंबर काफी कम था। अभी मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। आप हर स्टेट में देखिए, हर स्टेट के अंदर लंपी डिसीज के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और बहुत बेजुबान जानवरों की मौत हो रही है इसके अंदर। दो हज़ार उन्नीस के अंदर इसका पहला मामला गुजरात के अंदर आया था। उसके बाद धीरे-धीरे राज्यों के अंदर ये मामले बढ़ने लगे और अब हालत ये है कि सिर्फ राजस्थान में साढ़े ग्यारह लाख से ज्यादा पशु इस बीमारी से इंफेक्टेड हो गए। इसका एक नेगेटिव इफेक्ट भारत की आर्थिक स्थिति पे भी पड़ रहा है। आप सोचिए, हमारा देश को यह कहा जाता है कि हमारा देश मिल्क का सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, सबसे ज्यादा मिल्क प्रोड्यूस होता है, पर अकेले राजस्थान में 21% से मिल्क का प्रोडक्शन कम हो गया है, जो कि एक बहुत ज्यादा बड़ी बात है। अब ये बीमारी है क्या, देखिए उससे पहले देखिए किन किन राज्यों के अंदर इसका इफेक्ट पड़ रहा है, किन किन राज्यों में बीमारी देखने को मिली है। Rajasthan, Gujarat, Punjab, Haryana, Uttarakhand, UP, MP, Jammu and Kashmir, Andhra Pradesh और यहां तक कि अंडमान एंड निकोबार के अंदर भी इस बीमारी को देखने को मिला है। ये वायरस वहां पर भी पाया गया है, वहां भी पशुओं के अंदर ये वायरस पाया गया है। पूरे देश में बीमारी फैलती जा रही है, पर सबसे ज्यादा ग्रसित इसमें कुछ राज्य हैं। आप राजस्थान को देखिए, गुजरात को देखिए, महाराष्ट्र की बात कर ली जाए, इन राज्यों में केसेस कहीं ज्यादा हैं और लगातार ये केसेस बढ़ते जा रहे हैं। अब सवाल ये उठता है कि बीमारी है क्या। देखिए नाम से क्लियर हो रहा है, lumpy skin disease, ये एक स्किन डिसीज है। जिस तरीके से अभी एक बीमारी के बारे में मैंने आपसे बात करी थी, मंकी पॉक्स वायरस, उसमें होता था कि इंसान के शरीर पे लम्स आ जाते थे, बड़े-बड़े चकत्ते आ जाते थे। वैसे ही इस बीमारी के अंदर, ये भी एक स्किन डिसीज है, इस बीमारी के अंदर भी जानवर के शरीर पे बड़े-बड़े लम्स बन जाते हैं और इन लम्स से जानवर को बहुत तकलीफ होती है। ये बेजुबान जानवर बोल नहीं सकते, पर ये खा नहीं पाते हैं, इनकी आंखों से पानी निकलता है, नाक से पानी बहता है और अंत में अगर सही इलाज ना मिले, सही टीका ना मिले तो इनकी मृत्यु हो जाती है। देखिए हमारे देश में हजारों किसान परिवार ऐसे हैं, मैं हजारों नहीं लाखों किसान परिवार ऐसे हैं जिनकी आजीविका का एक बहुत बड़ा साधन उनके पशु होते हैं। अब यहां पर अगर एक भी पशु की मृत्यु हो जाती है तो उनके जीवन यापन के ऊपर एक खतरा उत्पन्न हो जाता है। दैट्स वाई इस बीमारी को दूर करना, हमारे देश से भगाना बहुत जरूरी है। अब ये बीमारी क्या है, देखिए जिस वायरस के कारण ये बीमारी हो रही है, इस वायरस का नाम है कैप्री पॉक्स वायरस। याद रखिएगा, किसी भी एग्जाम के अंदर आपसे पूछा जा सकता है कि इस बीमारी का जो वाहक है, जो वायरस है, वो वायरस कौन सा है, वो है कैप्री पॉक्स वायरस। ये वायरस वही है जो कि एक गोट पॉक्स वायरस और शीप पॉक्स वायरस की फैमिली से आता है। ये भी दो तरह के वायरस हैं और इसी फैमिली का, इसी जेनेटिक्स का ये वायरस है। इसके अलावा ये फैलता कैसे है, तो it infects cattles and buffalo, mainly cattles को और बफेलो को ये इन्फेक्ट करता है। अब किसके थ्रू करता है? ब्लड फीडिंग इंसेक्ट, जो कि ब्लड फीडिंग इंसेक्ट्स होते हैं, जैसे फ्लाइज हो गए, मॉस्किटोज हो गए, इनके थ्रू ये जानवरों के अंदर फैल रही है। मतलब ये फैलने वाली बीमारी है। ये बीमारी काफी गंभीर है और देश के अनेक राज्यों के अंदर ये बीमारी फैलती जा रही है। अब इसकी हिस्ट्री क्या है, क्या ये बीमारी पहली बार भारत में आई है? मैंने आपको बता दिया कि 2019 वो पहला साल था जब ये बीमारी भारत में पाई गई थी, पर दुनिया के अंदर ये बीमारी काफी पहले से। एक समय था जब सिर्फ अफ्रीका तक ये बीमारी सीमित थी और उसके बाद 2012 के बाद ये बीमारी दुनिया के अन्य देशों के अंदर भी देखने को मिली थी। जैसे दो हज़ार, जैसे 1929 के अंदर अफ्रीका के जाम्बिया में इसे एपिडेमिक डिक्लेयर कर दिया गया था। उसके बाद 2015 में टर्की और ग्रीस के अंदर इस बीमारी को देखा गया, 2016 के अंदर रशिया में देखा गया और उन्नीस वो साल था जब एशिया के तीन प्रमुख देश मतलब इंडिया, चाइना और बांग्लादेश में इस बीमारी को देखने को मिला था। पश्चिम बंगाल के अंदर भी ये बीमारी काफी फैली थी, गुजरात के अंदर कई पशुओं के अंदर ये बीमारी लगी थी, पर अब ये बीमारी एक बड़े परसेंटेज के साथ फैलती जा रही है। नंबर जो है, जो पशु संक्रमित है उनका नंबर लगातार धीरे-धीरे बढ़ता जा रहा है। अब ये बीमारी फैलती कैसे है, देखिए इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए ये एक ऐसा पशु है जो कि इस बीमारी से ग्रसित है, ये इंफेक्टेड कैटल है। अब होता यह है कि जो ब्लड फीडिंग इंसेक्ट्स होते हैं, चाहे मॉस्किटो हो जाए, फ्लाइज हो जाए, ये इस पशु के ऊपर आते हैं, इसके ब्लड को सक करते हैं और इसके ब्लड को ट्रांसमिट कर देते हैं एक हेल्दी कैटल के अंदर। अब ये हेल्दी कैटल भी जो है वो इंफेक्टेड हो जाता है और जब इस इंफेक्टेड कैटल को ट्रांसपोर्ट किया जाता है किसी दूसरे राज्य के अंदर, तो उसके इस इंफेक्टेड कैटल के थ्रू ये बीमारी दूसरे पशुओं के अंदर भी लग जाती है, क्योंकि कई ब्लड फीडिंग इंसेक्ट्स ऐसे होते हैं जो कि पशु के शरीर के अंदर ही होते हैं और कई बार जब दो पशुओं के शरीर टकराते हैं तो वो इंसेक्ट्स दूसरे पशु के अंदर चले जाते हैं और उसे बीमार कर देते हैं। ये इसका एक प्रमुख कारण है और इस तरीके से बीमारी लगातार धीरे-धीरे कई पशुओं में फैलती जा रही है। इसीलिए कई राज्यों ने कैटल के ट्रांसपोर्टेशन को पूरी तरीके से बैन कर दिया है। जैसे गुजरात की बात कर ली जाए, महाराष्ट्र की बात कर ली जाए और भी दूसरे राज्य हैं, क्योंकि ये बीमारी लगातार इन राज्यों के अंदर फैलती जा रही है। अब सिम्टम्स क्या होते हैं? अगर पशु बीमार है, किसी पशु को lumpy skin disease है, उसके सिम्टम्स क्या होंगे? देखिए कुछ प्रमुख सिम्टम्स हैं। पहली बात, काफी तेज फीवर पशु को होगा, वो खाना पीना कम कर देगा, दूध का प्रोडक्शन कम हो जाता है। इसके अलावा आंखों से पानी निकलता है, नेजल डिस्चार्ज होता है, मतलब नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है। और सबसे बड़ा जो चीज आपको दिखती है वो होता है आपका नोड्यूल्स, मतलब आपको बड़े-बड़े लम्स देखने को मिलते हैं, बड़े-बड़े चकते पशु की बॉडी के ऊपर देखने को मिलते हैं। समय के साथ अगर इसका ट्रीटमेंट ना किया जाए तो ये चकते कठोर होते जाते हैं, इनमें से ब्लड निकलता है, इसके अंदर से लिक्विड रिसता है और उसके बाद पशु की मृत्यु हो जाती है और ये बेजुबान जानवर अपना दर्द भी नहीं बता पाता है। अब सवाल यह है कि क्या इस बीमारी का कोई इलाज है? क्या कोई ऐसा टीका है, कोई ऐसी वैक्सीनेशन है जिसके थ्रू इस बीमारी को ठीक किया जा सके? इसका जवाब है हाँ। भारत सरकार ने यह कहा है कि गोट पॉक्स वैक्सीन, मतलब जो गोट पॉक्स के टाइम पर यूज की गई थी, वो वैक्सीन 100% इफेक्टिव है lumpy skin disease के अंदर भी। और भारत सरकार ने इसी के लिए 1.5 करोड़ टीके डिस्ट्रीब्यूट भी करे हैं अलग-अलग स्टेट्स के अंदर और जानवरों को ये टीके लगाए जा रहे हैं और काफी ये टीके कारगर भी हैं। पर समस्या यही कि हमारे देश में लगभग 20 करोड़ कैटल्स हैं और उन कैटल्स तक इन टीकों को पहुंचाना यह भी एक समस्या है और इन टीकों का इतना बड़े नंबर के ऊपर प्रोडक्शन करना यह भी एक बहुत बड़ी समस्या है। इसके अलावा एक और वैक्सीनेशन को डेवलप कर लिया गया है जिसका नाम है लंपी प्रो वैकलैंड। ये जो वैक्सीनेशन है इसे भारत ने ही बनाया है और ये vaccination specifically lumpy skin disease के लिए इसे बनाया किसने, याद रखिएगा, इसे बनाया है आईसीआर के national research centre on equines और the Indian वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट मतलब आईवीआरआई ने बनाया है। ये दो पॉइंट्स याद रखिएगा। देखिए इसको लेकर कई पैक्ट्स भी साइन किए गए हैं, जैसे ICAR sign tech transfer pact with Biovet for lumpy skin disease vaccination, क्योंकि बड़े अमाउंट के अंदर इस वैक्सीनेशन का प्रोडक्शन करना है, इसीलिए एक प्राइवेट कंपनी जिसका नाम है बायोवेट, ये एनिमल वैक्सीनेशन बनाती है। इस कंपनी के साथ एक पैक्ट साइन किया गया है और साइन किसने किया है? आईसीएआर ने, Indian Council of Agricultural Research ने इसे साइन किया है। इसके अलावा scientist developed lumpy lumpy skin disease vaccine mass production soon. मैं इसी की बात कर रहा हूं कि जो नई वैक्सीनेशन बनाई है उसको भी डेवलप कर लिया गया है और उसका भी प्रोडक्शन जल्दी किया जाएगा। दो से तीन महीने का समय लगेगा ये बता रहे हैं। ये आधिकारिक रूप से बताया गया है कि दो से तीन महीने के अंदर इसका प्रोडक्शन शुरू कर दिया जाएगा। अब क्या इंसानों के अंदर बीमारी फैलती है? एक सबसे बड़ा सवाल, क्या इंसानों को इस डिसीज से खतरा है? जो लोग इन जानवरों की देखभाल कर रहे हैं क्या उनको इस बीमारी से खतरा है? तो पहली बात आपको जानना जरूरी है कि ये एक ज़ूनोटिक डिसीज नहीं है। ज़ूनोटिक डिसीज क्या होती है? ज़ूनोटिक बीमारियां वो होती है जो कि जानवरों से इंसानों के अंदर ट्रांसमिट होती है। जैसे हमने देखा था मंकी पॉक्स वायरस हो गया, ये एक बीमारी थी जो कि ज़ूनोटिक डिसीज थी, जो किसी जानवर से इंसान के अंदर ट्रांसमिट हो सकती थी। बट अभी तक यहां पर lumpy skin disease को लेकर कोई भी ऐसा मामला सामने नहीं आया है जिसमें इंसान को इंफेक्शन हुआ है। अब एक दूसरा सवाल यह होता है कि अगर किसी गाय को lumpy skin disease है तो क्या उसके मिल्क को कंज्यूम किया जा सकता है? इसको लेकर डॉक्टर्स ने और साइंटिस्ट ने यह कहा है कि आप दूध को अच्छे से गर्म कीजिए, गर्म करने के बाद उसके अंदर जितने भी बैक्टीरियाज हैं वो समाप्त हो जाएंगे, उसके बाद दूध को कंज्यूम किया जा सकता है। पर यहां पर सतर्कता बरतने की जरूरत है, यह बात भी साइंटिस्ट ने और डॉक्टर्स ने कही है। अब एक ऐसा राज्य जिसके अंदर इस बीमारी ने साठ हजार से ज्यादा पशुओं की जान ले ली है, उस राज्य के अंदर इक्कीस परसेंट तक मिल्क का प्रोडक्शन भी डाउन हो गया है। मैं बात कर रहा हूं राजस्थान की। राजस्थान के अंदर इस बीमारी का प्रकोप लगातार बढ़ते जा रहा है। आप आंकड़ों को देखिएगा, आंकड़ों की बात की जाए तो लगभग साठ हजार के लगभग कैटल्स की मृत्यु हो चुकी है अभी तक। साढ़े ग्यारह लाख कैटल्स इंफेक्टेड है सिर्फ राजस्थान के अंदर। पूरे देश की मैं बात करूं तो लगभग बीस लाख पशु इस वायरस से इंफेक्टेड है। इसके अलावा राजस्थान के तैंतीस डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर ये वायरस फैल चुका है और मिल्क का जो प्रोडक्शन है राजस्थान में वो इक्कीस परसेंट से कम हो गया है। और अगर आप न्यूज की बात करें, इस न्यूज में यहां तक यह भी कहा गया है कि सात से आठ लाख लीटर पर डे मिल्क का प्रोडक्शन कम हो गया है। अब देखिए किसी राज्य के अंदर अगर पर डे मिल्क का प्रोडक्शन सात से आठ लाख लीटर तक कम हो जाए तो उस राज्य पे कितना इफेक्ट पड़ता है। इकोनॉमी पे तो इफेक्ट पड़ता ही है। आप उस किसान की सोचिए जिस किसान का घर उस पशु के कारण चलता था, उस पशु के दूध से वो अपना घर चलाता था और अब वो पशु ही नहीं रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी समस्या हमारे पूरे देश के लिए बनता जा रहा है ये lumpy skin disease. अब देखिए यहां पर कुछ चीजें आपको जानना जरूरी है कि हमारे देश में कितना लाइव स्टॉक है, कितना कैटल्स हैं, इसकी गिनती कैसे की जाती है। तो इसके लिए भी एक सेंसस को ऑर्गेनाइज किया जाता है, हर पांच साल में ये होता है और अभी लास्ट टाइम पे दो हज़ार उन्नीस के अंदर किया गया था और ये ट्वेंटी लाइव स्टॉक सेंसस था। इसके अकॉर्डिंग हमारे देश में 535.78 मिलियन लाइव स्टॉक है। देखिए लाइव स्टॉक के अंदर घोड़े भी आ जाते हैं, इसके अलावा इसमें पिग्स भी आते हैं, काऊ भी आती है, बफेलो भी आती है, मतलब सारे आ जाते हैं। कैटल्स की बात की जाए तो टोटल नंबर ऑफ कैटल्स हमारे देश में है 192.49 मिलियंस और टोटल मिल्च एनिमल्स, मतलब ऐसे एनिमल्स जिनका उपयोग दूध के लिए किया जाता है, उनका नंबर यहां पर है 125.34 मिलियंस। अभी आंकड़े निकालता कौन है, पब्लिश कौन करता है? ये पब्लिश करता है ministry of fisheries, animal husbandry and dairying. याद रखिएगा ये आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। तो ये जानकारी थी पूरी lumpy skin disease के बारे में। ये वायरस लगातार फैलते जा रहा है। देखिए कोविड के टाइम पे हम लोगों ने तो अपना दर्द बता दिया कि हम कितने बीमार हैं, कितने लोगों की मृत्यु हुई, वो अपना दर्द बता सकते थे, पर ये बेजुबान जानवर ये अपना दर्द नहीं बता सकते। सरकार स्ट्रिक्ट एक्शंस भी ले रही है, टीकाकरण भी किया जा रहा है, कई तरह के जानवरों को लेप लगा के ठीक किया जा रहा है, नीम का लेप लगाया जा रहा है, हल्दी का लेप लगाया जा रहा है, पर जानवरों को अभी भी इससे बहुत तकलीफ हो रही है और जल्द से जल्द इस बीमारी को हमारे देश से भगाना बहुत ज्यादा जरूरी है। चलिए मैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मिलता हूं, आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।